फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का तो मैं सेटअप दिखा रहा हूँ प्रॉपरली, ध्यान से देखिएगा। ये है फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, ठीक है, जिसमें तुम ये समझ पाओगे कि एग्जैक्टली जो ये रूल है वो काम कैसे करता है। ये जो दोनों तरफ आपको यहाँ पे और यहाँ पे दिख रहे हैं, ये दो मैग्नेट है, नॉर्थ और साउथ पोल है, ऊपर साउथ है नीचे नॉर्थ है, लिखा हुआ है आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। बीच में ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, ऐसे वाला कॉपर की वायर, ठीक है। और अब याद करो लेफ्ट हैंड रूल में मैंने तुम्हें बताया था, ठीक है, कि अगर यहाँ पे लेफ्ट हैंड रूल आप यूज कर रहे हो तो ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है ये तुम्हारी मिडल फिंगर है। बात समझ में आ रही है? ये मिडल फिंगर है और जो तुम्हारा थंब है वो इस मिडल फिंगर के बिल्कुल परपेंडिकुलर पे जा रहा होगा ऐसे करके, तो इसका जो मोशन होना है वो ऊपर की तरफ ऐसे आएगा। या भी तुम देखोगे इसको ध्यान से ऑब्जर्व कीजिएगा और ध्यान से समझिएगा ताकि आप इस बात को थोड़ा सा क्लेरिफाई कर सको कि हम जो बात कर रहे थे फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल वो काम कैसे करता है। सी <coughs> ये देखिए, जैसे हम यहाँ पे let me bring it back, हाँ आप ध्यान से देखिए, ये बैटरी से हम इसको कनेक्ट कर रहे हैं, ऑब्जर्व करते रहिएगा। जैसे हम इसमें उसको बैटरी से कनेक्ट करेंगे, स्विच ऑन करेंगे, तो यहाँ पे आप इसमें एक डिस्प्लेसमेंट देखोगे। ऑब्जर्व करते रहिएगा सारे बच्चे बड़े ध्यान से। देखिए, ये देखिए, ये है मैग्नेटिक फील्ड की मोशन, ये डायरेक्शन ऑफ मोशन है जो हमने थंब से दिखाया था। थंब की डायरेक्शन आप ध्यान से देखिए, ये थंब देखो ऐसे जा रहा है। जब करंट फ्लो करेगा और जैसे ही हम हटा देंगे ये वापस आएगा। देखिए, अगर आप पोजीशन टर्मिनल चेंज कर रहे हो तो पोजीशन भी चेंज हो रही है। देखो, जब आप पॉजिटिव टू नेगेटिव करते हो तो करंट की डायरेक्शन एक बार लेफ्ट होगी, एक बार राइट होगी। ये दिस इज, तो मोटर जो होती है, ठीक है, इलेक्ट्रिक मोटर, वो इसी प्रिंसिपल पे काम करती है। ध्यान से देखिएगा, यही है सेटअप जो तुम्हें ध्यान से समझने की कोशिश करनी है। दिस इज द सेटअप, समझ गए? तो ये जस्ट एक आइडिया था ये बताने का तुम्हें कि किस तरीके से मैग्नेटिक ये इलेक्ट्रोमैग्नेट है जो क्रेन में लगा होता है और ये जैसे हम स्विच ऑन करते हैं अंदर से एक इलेक्ट्रिसिटी आती है और यहाँ पे ये कॉइल है जिसके चारों तरफ वो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होती है और ये एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। सी, तो दिस इज हाउ ये इलेक्ट्रिक क्रेन्स बनाई जाती है। जैसे स्विच ऑफ करेंगे मैग्नेट खत्म होगा और ये सारी चीजें नीचे गिर जाएगी। सी केयरफुली, ठीक है, लुक एट हियर। अभी इसमें मैग्नेट है, अब मैग्नेट ऑफ कर दिया तो मतलब इलेक्ट्रिसिटी खत्म, तो मैग्नेट की प्रॉपर्टी भी खत्म हो जाएगी और जितनी भी ये मैग्नेटिक सब्सटेंस है वो सब के सब नीचे गिर जाएंगे।
अब यहाँ पे लुक एट here, अब फिर से हमने इसमें करंट ऑन किया है, तो करंट ऑन किया है तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगी, ये मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है, और जैसे ही हम ऑफ करेंगे, ठीक है, it will stop working. So this is how you can understand कि किस तरीके से इलेक्ट्रिक क्रेन इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल करके बनाई जाती है और जो भी आयरन या मैग्नेटिक सब्सटेंस है उसको सेपरेट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। गॉट इट? तो ये जो हम पढ़ रहे हैं वो प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और इसी को दिखाने की कोशिश की गई है आपको कि किस तरीके से इलेक्ट्रोमैग्नेट काम करता है। लुक एट here, ये चीज़ हमने देखी थी, ठीक है, ऐसे ही बनाया था इलेक्ट्रोमैग्नेट, और इस तरीके से आप एक जनरल इलेक्ट्रोमैग्नेट अपने घर पे ट्राई करके बना सकते थे, जो मैंने आपको बता। ये देखिए, ये हमने एक लोहे की एक कील ली है और यहाँ पे हमने इसके ऊपर ये कॉपर वायर रैप की है जो कि इंसुलेटेड होनी चाहिए। ये बैटरी हमने इसमें कनेक्ट की है और जैसे हम इस बैटरी को ऑन करते हैं, कनेक्ट करते हैं, ये सारा चीज इस पे स्टिक कर जाएगी बिकॉज ये मैग्नेट इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। तो ये जो आइडिया था, ये आइडिया सब क्या था, this was the only thing that I just want to share you कि आप थोड़ा सा आप ध्यान से देखिए, ऐसे बनती है, ये है आपकी सोलेनॉइड। ये एक <coughs> स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर था जिसको हमने, ठीक है, कॉइल करके इस तरीके की शेप दे दी है। अब इसमें अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ये मैग्नेटिक, ये करंट इसमें ऐसे जा रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो रही है, तो एक तरफ इसमें नॉर्थ पोल बनेगा और एक तरफ साउथ पोल बनेगा और ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। ध्यान से देखते रहिए ये काम कैसे करता है। ये देखो, ये हम एक कंपास लेके आ रहे हैं और यहाँ इसमें से करंट फ्लो कर रहा है, तो ये लगातार जो कंपास है वो अपनी डायरेक्शन बदल रहा है, डिफ्लेक्शन दिखा रहा है। And this is the idea जो आपको मैंने बताया था कि सोलेनॉइड क्या होता है, कैसे काम करता है और ये कैसे हमने अभी जो मैंने क्रेन दिखाई वो इलेक्ट्रोमैग्नेट इसी प्रिंसिपल पे बनता है। करंट पास होगा तो उसमें स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा और वो कोई भी मैग्नेटिक सब्सटेंस को अट्रैक्ट करेगा। जैसे हम स्विच ऑफ करेंगे इट विल स्टॉप वर्किंग। तो ये परमानेंट मैग्नेट नहीं होता, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है। जब तक इलेक्ट्रिसिटी मूव करेगी तब तक ये काम करेगा। देखो इन कॉइल्स का यूज कुछ इस तरीके से बनाया जाता है, ये देखिए इस तरीके से इन कॉइल को जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट के रूप में तैयार किया जाता है। जो मैंने आपको दिखाया था कि वाउंडेड कॉइल को हम दोनों तरफ से कैसे घुमा रहे हैं, ये सर्कल है दोनों तरफ से और ये वायर दो बाहर निकली हुई है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि इसको हम किसी भी बैटरी से कनेक्ट करके इसको एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह यूज कर सकते हैं। ओके, तो ये कुछ फंडामेंटल्स हैं जो आप रियलिटी में अगर समझने की कोशिश करोगे तो ये कॉइल है, इसमें जितने ज्यादा नंबर ऑफ वाउंड्स हैं हमारे पास, यानी कि जितनी ज्यादा वाइंडिंग हमने की है उतनी ज्यादा ये, ठीक है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है। जो भी आपके फैंस होते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर होती है, उस पर इसी तरीके की वाइंडिंग होती है। अगर आप उसको कभी अंदर से देखोगे तो इसी तरीके की वाइंडिंग वो दिखाते हैं और इसी वाइंडिंग से, ठीक है, वो इस सोलेनॉइड का यूज करते हैं। बात समझ में आ गई आपको?
देखिए इस तरीके से होती है। और ये आपके घर में अगर टॉयज है तो जो कार वगैरह टॉयज वाली आती थी उसके अंदर इस तरीके की एक मोटर लगी मिलेगी आपको। आप उसको अगर आप खोलोगे तो आपको इसी तरीके का सेटअप उसमें मिलेगा। ये वीडियो खत्म करके मैं आपको प्रैक्टिकली अभी दिखाऊंगा, मेरे पास है, I will show you so that आप उसको थोड़ा प्रैक्टिकली समझ पाओ कि हम किसकी बात कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान से देखिए, इस तरीके से जैसे ही करंट इसमें से जाएगा ये मोटर ऐसे काम करती है। यही left hand Fleming left hand rule है। और ये कई तरीके की मोटर्स आप अपने लाइफ में देख पाते हो, कार में होती है, ठीक है, वैसे पानी भरने के लिए होती है, यू नो वही जो छोटे टॉयज होते हैं उनके अंदर मोटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें काफ़ी सारी मोटर्स का अलग अलग फॉर्मेट है, बट आइडिया वही है। इसको हम डीसी मोटर इसलिए बोलते हैं बेटा क्योंकि ये डीसी का मतलब होता है डायरेक्ट करंट पे काम करती है। और ये याद रखना, इसका जो प्रिंसिपल है ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। ये डिफरेंट टाइप की आपको मोटर्स दिख रही है, लेकिन तरीका सबका वर्किंग प्रिंसिपल सेम होता है। These are different type of motors that you can see. आजकल बहुत सारी चीजों में मोटर का यूज होता है। ये करंट कैरिंग वायर है, ये वही चीज है जो मैंने तुम्हें बताया था कि इस तरीके से हम एक सेटअप लगाते हैं। ये हमारा नॉर्थ और साउथ पोल है, याद कीजिए जो कल हमने लेफ्ट हैंड फ्लेमिंग रूल किया था, ठीक है। और इसके बीच में ये कंडक्टर है, करंट कैरिंग कंडक्टर है। और ये करंट कैरिंग कंडक्टर जैसे ही इसमें करंट आएगा ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा और ये ऑलरेडी एक मैग्नेटिक फील्ड के बीच में, तो यहाँ पे ये एक फोर्स एग्जिबिट करेगा जिसकी वजह से इसका डायरेक्शन या तो इधर जाएगा या फिर इधर जाएगा, और इसी फोर्स से जो मोटर है वो मूव करती है, इसी प्रिंसिपल पे ये काम करती है। तो याद रखिएगा यहाँ पे जो इसका फंक्शनिंग है वो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में एक करंट कैरिंग कंडक्टर रखने पे एक और मैग्नेटिक फील्ड उस कंडक्टर में होती है और उन दोनों के बीच में जो फोर्स होती है उसी से, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। ये इसका सेटअप है जैसे आप ध्यान से देख पा रहे होंगे। This is effect is known as motor effect कहते हैं, क्योंकि जो भी मोटर है वो इसी प्रिंसिपल पे काम करती है, फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल पे। लुक एट here, ऐसे मूव करेगी जैसे ही हम करंट पास करेंगे इसमें से, राइट। तो ये सारी बेसिक प्रॉपर्टीज है और ये आप अपने यूजुअल लाइफ में जब देखोगे तो ये थियरी के साथ मैच होता हुआ आपको बहुत मुश्किल से महसूस होगा, बिकॉज जो हम पढ़ते हैं वो एक अलग लेवल की सेंस होती है और जो प्रैक्टिकली आप देखते हैं वो बहुत अलग चीजें होती है। ये देखिए ये मूवमेंट है, जैसे ही करंट पास हो रहा है ये मैग्नेटिक फील्ड की वजह से एक फोर्स एग्जिबिट हो रही है जो आपके थंब को इंडिकेट कर रही है। जिधर ये मोशन हो रहा है इसका वो थंब है आपका, ठीक है। और जो ये एरो आपको दिखाई दे रहा है ये आपकी मिडल फिंगर है और जो आपका फोर फिंगर है वो करंट के डायरेक्शन को इंडिकेट कर रहा है आपका, समझ गए। तो ये जो है ये मैं इसलिए दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ से आप सिर्फ ये देखो, ये आपका लेफ्ट हैंड है, ध्यान से देखिएगा इस बात को, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल काम कैसे कर रहा है। ये लेफ्ट हैंड है और इस लेफ्ट हैंड के अंदर जब हम अपने हैंड को ऐसे करते हैं तो ये देखिए थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर, हम इन तीनों को इस तरीके से होल्ड कर रहे हैं कि हमारी जो है फोर फिंगर, ठीक है, वो इंडिकेट कर रही है किस चीज को, ठीक है, ये बताती है आपके, ठीक है, एक जो थंब है वो आपका मोशन बताता है कि फोर्स किधर एक्ट करेगी, मिडल फिंगर आपकी जो है वो डायरेक्शन को बताती है और फोर फिंगर इसकी फील्ड को बताने की कोशिश करती है। लुक एट योर, यही वो लेफ्ट हैंड रूल है, इसको लर्न जरूर कर लेना, एग्जाम में ये पूछा जाता है और इसी के बेस पे अगर आपसे पूछा ये मैग्नेटिक फील्ड होती है फोर फिंगर को इंडिकेट करती है, करंट आपका मिडल फिंगर को इंडिकेट कर रहा है और थंब आपका फोर्स कि किधर वो मोशन हुआ। अभी थोड़ी देर पहले जो तुमने फोर्स देखी, मूवमेंट देखा, वो थंब को इंडिकेट कर रहा था जहां से करंट आ रहा था। अब ये देखो, ये जो आर्मेचर है इसी को ध्यान से समझिए, यहीं पे हम इस थंब लेफ्ट हैंड रूल को अप्लाई करेंगे। ये एक रेक्टेंगुलर है, ध्यान से देखो लिखा हुआ एक रेक्टेंगुलर कॉइल है जो इंसुलेटेड कॉपर वायर से बनी होती है और एक सॉफ्ट आयरन कोर पे, ये सॉफ्ट आयरन कोर है, इस पे ये लपेटी गई है। This is the armature. इसी को पूरे सेटअप को हम आर्मेचर का नाम देते हैं। Coil is mounted on the axle and placed between that of the cylindrical concave pole. ये दो पोल है, इधर और इधर, ये दोनों मैग्नेट का काम कर रहे हैं, समझ गए। और उसके बाद जब आर्मेचर जो है, जब इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होगी तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह बिहेव करेगा और ये जो फोर्स इसको एग्जिबिट करेगी उसी की वजह से इसमें एक झटका लगेगा और ये घूमना शुरू कर देगी। तो this is how you can understand it. ये आर्मेचर हो गया और ये आर्मेचर कुछ इस तरीके से, ये मैग्नेट है दो रेड कलर के जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इस मैग्नेटिक फील्ड के बीच में ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है इसमें जब मैग्नेटिक फील्ड आएगी तो एक फोर्स एग्जिबिट होगी और उसी फोर्स की वजह से ये मूव करेगा। ये इस तरीके से कॉइल को रैप किया गया होता है। ध्यान से देखते रहिए हर एक छोटी छोटी बात को अगर आप समझ पाओ तो, क्योंकि ये you know थोड़ा समझने में समय लगता है। चीजें ऐसी होती है जो आपको थियरी में कुछ और दिखेगी लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में they will be entirely different things. ये इस तरीके से मूव करेगी, ये वो फोर्स है जिसकी वजह से ये घूमती है, ठीक है। अब अगर मैं ज्यादा डिटेल में ना जाऊं तो ये देखिए, ये सेटअप है कुछ इस तरीके से। इसको अगर मैं ध्यान से दिखाऊं तो ये यहाँ पे तो ये एक्चुअल वाला दिखा रखा है और यहाँ पे हम इसको डायग्रामेटिक दिखा सकते हैं। ये एक वायर है ऐसे करके जो जा रही है लाइक this, और ये नॉर्थ और साउथ मैग्नेट है, ठीक है। और यहाँ पे इस फील्ड के बीच में इसे जो जब यहाँ से करंट जाएगा अंदर, ऐसे करंट जाएगा इस डायरेक्शन में और घूमता हुआ इधर से वापस आएगा, तो इसी करंट की वजह से इस वायर के चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड होगी और क्योंकि ये ऑलरेडी एक मैग्नेटिक फील्ड के बीच में, तो ये मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में काम कर रही है, नॉर्थ टू साउथ ऐसे। और यहाँ पे जब दूसरी मैग्नेटिक फील्ड होगी तो आपको पता है लाइक पोल या तो रिपल करेंगे या फिर अट्रैक्ट करेंगे, और उसी वजह से जो एक जर्क मिलेगा उसी से हमारा ये मोटर का जो आर्मेचर है वो रोटेट करना शुरू करता है, ठीक है। तो ये इसका वर्किंग प्रिंसिपल है, ये इसका एक्चुअल सेटअप है कि ये कैसे काम करेगा। लुक एट here, एक बार ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा। This is how you can see. यहाँ ध्यान से देखते रहिए, ये इसका सेटअप है जो कि ये कैसे घूम रही है मोटर, समझ गए। तो जिन बच्चों को आगे फिजिक्स पढ़नी है उनके लिए इस तरीके के सेटअप को समझना बहुत <laughs> जरूरी होता है।
तो ओके, नाउ इलेक्ट्रिक मोटर की बात करते हैं। इलेक्ट्रिक मोटर की अगर हम बात करें, क्वेश्चन ही आएगा what is electric motor, what is the working principle, ठीक है, और इसमें you know ये किस प्रिंसिपल पे काम करती है, ये दो तीन चीजें आपसे पूछी जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि व्हाट इज इलेक्ट्रिक मोटर। तो it is a device which convert electric energy into mechanical energy. एक ऐसा डिवाइस जो इलेक्ट्रिक एनर्जी, देखो ये इलेक्ट्रिक एनर्जी सेल में से आ रही है और इस you know coil में से पास हो रही है और इसकी वजह से एक मैकेनिकल वर्क हो रहा है, यानी कि ये मूव कर रहा है। इसी वजह से हम इसको क्या बोलेंगे, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है electric energy. So that's a it's a special device that can convert electric energy into mechanical energy. Principle मतलब इलेक्ट्रिक मोटर किस प्रिंसिपल पे, किस नियम पे काम करती है। तो व्हेन रेक्टेंगुलर कॉइल, ये है बेटा तुम्हारी रेक्टेंगुलर कॉइल, ये देखिए ये रेक्टेंगल की शेप में दिखाई दे रही है जो आपको यहाँ पे कनेक्ट की गई है, ये रेक्टेंगुलर कॉइल है और इसमें से करंट कैरी हो रहा है, यानी कि ये एक बैटरी से कनेक्टेड है, पीछे से करंट आ रहा है। तो इट्स ए रेक्टेंगुलर कॉइल, ठीक है, which is placed in the magnetic field. ये देखिए ये जो होर्सशू टाइप का ये मैग्नेट है, ये नॉर्थ और साउथ पोल को इंडिकेट कर रहा है। तो ये एक मैग्नेटिक फील्ड के बीच में जब इसको हम रखते हैं और करंट इसमें से पास करते हैं तो ये एक फोर्स एग्जिबिट करता है और उसी फोर्स की वजह से ये रोटेट करने लगता है इस मैग्नेट के बीच में, और इसी रोटेशन की वजह से हमारी इलेक्ट्रिक मोटर जो है इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल, मैकेनिकल का मतलब है वर्क, जिससे वो मूव करना शुरू करती है, इस पे काम करती है। तो this is the electric motor और ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपका, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। अगर इसकी वर्किंग देखो, वर्किंग का मैं कह नहीं सकता कि आएगा कि नहीं, क्योंकि जनरली ये क्वेश्चन कभी वर्किंग में आया नहीं है, लेकिन अगर आपसे वर्किंग पूछी भी जाए तो आप बोलोगे कि ये जो ए बी सी डी करके हमारे पास एक हॉरिजॉन्टल प्लेन रखा हुआ है, ये एक मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा है, जो मैग्नेटिक फील्ड पैरेलली काम कर रही है कॉइल पे। तो जब इसमें से इलेक्ट्रिक करंट पास करेगा तो ए से बी की तरफ इसकी डायरेक्शन मूव करना शुरू करेगी, और ये ए बी जब, अ, रोटेट करेगा तो इसकी, अ, you know ए से बी पे अगर पॉजिटिव टू नेगेटिव है तो जब ये बी से ए पे आएगा तो ये रिवर्स हो जाएगा, और इसीलिए ये रिवर्स एक्शन पे जो है काम करती है। तो हम कह सकते हैं कि ये मोशन का एक, अ, कंडीशन है। अब इसमें जिन चीजों पे तुम्हें ध्यान देना है, बाकी सब चीजें छोड़ दो, दो चीजें, ये जो एक ब्लू कलर का और एक रेड कलर का जो दिखाई दे रहा है, इन्हें कहते हैं कॉम्यूटेटर। क्या कहते हैं इनको? कॉम्यूटेटर कहते हैं। ये ब्रशेस भी कहलाते हैं इनको। और ये ब्रशेस क्या करते हैं, अगर ध्यान से देखोगे तो इनके बीच में क्या है, कट है, ये सेमी सर्कुलर है, पूरे एक ही नहीं है, अलग अलग है। तो ये रिंग जैसे ही ऐसे घूमेगी तो जब ये ब्लू वाले से रेड पे आएगी और रेड वाली ये ब्लू पे चली जाएगी तो ये करंट की डायरेक्शन को रिवर्स कर देगा और उसी वजह से इसका रोटेशन रिवर्स हो जाएगा। तो ये 180 पे जो है रिवर्स होती है, मूव करती है, और इसी, अ, चीज को जो है हम, अ, कॉम्यूटेटर का रोल कहते हैं। तो कॉम्यूटेटर का रोल क्या है, ये हमेशा जो, अ, टर्मिनल है, पॉजिटिव और टर्मिनल, उनको रिवर्स करने में हेल्प करता है, ठीक है। और अब अगला टॉपिक हमारा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है। तो electromagnetic induction production of electricity का एक टेक्निक है जिसमें मैग्नेटिज्म की मदद से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। सिंपल शब्दों में बताऊं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन सीधे सीधे शब्दों में जो जनरेटर होता है, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है, उसी की टेक्निक है, उसी का प्रिंसिपल है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब होता है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक, जहां पे मैग्नेटिज्म से हम इलेक्ट्रिसिटी इंड्यूस कर रहे हैं, इंड्यूस मतलब पैदा कर रहे हैं, this is called electromagnetic induction.
तो the production of electricity from magnetism is called electromagnetic induction. एक नंबर का स्टेटमेंट ये है। और इसमें भी नॉर्थ और साउथ पोल दो होते हैं, लेकिन यहाँ पे करंट हम देते नहीं है। मोटर के अंदर हमें इलेक्ट्रिक करंट देना पड़ता है तब वो मूव करती है, लेकिन जनरेटर के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से करंट हम इंड्यूस करते हैं, पैदा करते हैं, यानी कि जनरेटर हमें बिजली बना के देता है, हमें बिजली उसमें खर्च करनी नहीं होती। ऑलराइट, तो ये कुछ चीजें हैं। और इलेक्ट्रिक जनरेटर आपका वर्किंग वगैरह कुछ नहीं आ रहा है, इसलिए हम उसमें ज्यादा बात नहीं करेंगे। इसमें अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में जो रूल यूज होता है वो होता है राइट हैंड, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल यूज होगा। ध्यान देना, इलेक्ट्रिक मोटर के अंदर फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड यूज होता है, लेफ्ट हैंड रूल यूज करते हैं, और जो आपका जनरेटर है उसमें हम राइट हैंड रूल यूज करते हैं। इसमें भी राइट हैंड को आप ऐसे पकड़ लीजिए कि आपका थंब मोशन को बताएगा, ठीक है, आपकी फोर फिंगर जो है वो फील्ड को बताएगी, और जो आपके मिडल फिंगर है वो करंट की डायरेक्शन को बताने की कोशिश करेगा। तो ये आपका जो है मोटर के अलावा this is the generator, electric generator भी ये काम करता है। इसे हम लेंज लॉ भी कहते हैं। लेंज लॉ को भूल जाओ, तुम्हारे एनसीईआरटी में नहीं दिया है तो हम इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे। ये एसी जनरेटर है, ठीक है, और ये दूसरा एक हमारे पास होता है डीसी जनरेटर। तो याद रखिएगा कि एसी डीसी जनरेटर की कोई वर्किंग वगैरह आपकी नहीं आ रही है, तो I am not forcing on you कि आप उस पर खामखा अपना एनर्जी खराब करो। आप सिर्फ अपनी किन चीज़ों पे ध्यान दो, आपको जिस चीज़ पे ध्यान देना है वो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी इलेक्ट्रिक मोटर, उसका प्रिंसिपल, ठीक है, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, ये बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस अर्थिंग से कनेक्ट की जाती है इसलिए ताकि कई बार ऐसा होता है कि करंट हमारी बॉडी में आए तो हमें उसका शॉक ना लगे और वो अर्थ में चला जाए, तो that is simply called earthing. इसीलिए अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो अर्थिंग वायर होती है वो अलग से थर्ड वायर कनेक्ट की जाती है जो कि ग्रीन कलर की होती है। समझ गए? <clears throat> हम यहाँ पे स्क्रीन में कर रहा हूँ ऑफ। अब ये पूरे का पूरा जो चैप्टर था तुम्हारा, ये पूरे का पूरा चैप्टर किस पे बेस पे है? This is all based on that of the mechanical force. समझ गए? तुम में से जिन बच्चों को आगे जाके इंजीनियरिंग करनी है उनको इसी तरीके की मशीनों पे काम करना है या इसी तरीके की मशीनों को डिजाइन करना है, इसी तरीके की चीजों पे आपके काम करना है। देखो थियरी और प्रैक्टिकल में बहुत अंतर है। तुम लोगों ने ध्यान से देखा कि जब हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल पढ़ते हैं तो हाथ ही पकड़ के खड़े हो जाते हैं, लेकिन रियलिटी में देखो कि वो प्रैक्टिकली कैसे हो रहा है। और ये विजुअल्स दिखाने का सिर्फ एक ही मकसद था कि आपको रियलाइजेशन कराया जाए कि एग्जैक्टली चीजें कैसे हो रही है। पुनीत, खुशी चौधरी, आयुष, मनीष, इन बच्चों के कैमरे बंद है। अब क्या बेटा तुम्हें कुछ शब्द कीर्तन सुनाऊं पहले मैं? हाँ भाई,
तो ऑन है।